मेरे परिवार जनों, आप सभी ने गुजरात के तिर्थक्षेत्र अंबाजी मंदीर के बारे में तो अवस्य ही सुना होगा। यही एक महत्मपुन शक्तिपीड है जहां देश, विदेश से बड़ी संख्या में स्रध्धालू, मांबे के दर्शन के लिए पहुँचते हैं। यह प्रतिमाय इस्तमाल हो चुकी, कबाड में फैंक दी गई, पूरानी चीजों से बनाई गई है। अंबाजी शक्ति पीट पर देवी मां के दर्शन के साथ साथ यह प्रतिमाय भी स्रध्धावनूओं के लिए आकर्षन का केंद्र बन गई है। इस प्रयास की सफलता को देखकर मेरे मन में एक सुझाव भी आ रहा है। हमारे देश में बहुत सार ऐसे लोग हैं जो वेश से इस तरह की कलाकृतियां बना सकते हैं। तो मेरा गुजरात सरकार से आग रहे को एक प्रतियोगीता शुरू करें और ऐसे लोगों को आमंत्रित करें। ये प्रयास गब्बर परवत का आकर्षन बढ़ाने के साथ ही पूरे देश में वेश्टु वेल्थ अभियान के लिए लोगों को प्रेरित करें। जाथियो जब भी स्वच्छ भारत और वेश्टु वेल्थ की बात आती हैं तो हमें देश के कोने कोने से अंगिनत उधारण देखने को मिलते हैं। असम के कामरूप मेट्रोपोलिटन डिस्टिक में अक्षर फोरम इस नाम का एक स्कूल बच्चों में सस्टेनेबल डेवलप्मेंट की भावना भरने का संस्कार का एक निरंतर काम कर रहा है। यहां पढ़ने वाले विद्यारती हर हफ्ते प्लास्टिक बेश्ट जमा करते हैं जिसका उप्योग इको फ्रेंडली इंटे और चावी की चेंज जैसे सामान बनाने में होता है। यहां स्टूडेंट्स को रीसाइकलिंग और प्लास्टिक बेश्ट से प्रोड़क बनाना भी स्काय जाता है। कम आयू में ही परियावरण के प्रतिये जागरुपता इन बच्चों को देश का एक करतव्य निष्ठ नागरिक बनाने में बहुत मदद करेगी।